नमस्कार जी नमस्कार अपना शुब नाम बताएं सर धर्म सिंग जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका पताईए क्या समस्य हाकीम साहब आपकी आवाज सुन रहे हैं जी अच्छा ठीक है और एक है जो लड़का है उसको फिसर है लड़कें को क्या है दोबारा बता है दर्म सिंगी फिसर फिसर बलड आता है ठीक है जी दोनों की उमर बताएं दोनों की उमर ऐसा अटाई सब्ताई थे जी ठीक अच्छा देखिए पहले बच्ची की बात करते हैं जी जिस बच्ची को अँधर सर धर्ड़कर नहीं बनती उसका इलाज पहले बताना जरूरी हो सकता है कॉल कर जाए जी जी और यही सब जो निश्केजात में बताता हूं यह सब यूट्यूब पर मिल सकते जी जी आप कागज और पैनल लेके बैठें नोट करते जाएं जी देखिए एक दवा है जो मैंने जितने लोगों को भी बताया जी उन सब की उमीद पूरी हुई अरे वह और मेरा काम है सच्चा मश्वर देना पिर रह जाता है आपका और आपके रब का मामला जी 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 जितना आप उससे मदद माओं को इत्ती मदद करेगा आपका नियत सच्ची होनी चाहिए जी नुस्खा में बतारा हूं इमान धारि से मेरी जिम्मेधारी कुछ निए जो भी मैं दौाइँ Cristyam Ta Theू His जी ज अश्वागंदा हिंदी में कहते हैं हम लोग कहते हैं अश्वागंदा हिंदी में कहते हैं हम लोग कहते हैं अश्वागंदा हिंदी में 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 कहते हैं अश्वागंदा ह कहते हैं यह और कलोंजी कलोंजी और आश्वगंधा नागारी कितनी लेनी यह सो ग्राम लेनी हैं सब को अलग अलग पाउडर बनाएं दोनों के अलग अलग एक साथ नहीं बन सकता है इनका प्र आपस में मिक्स कर दें ठीक है और इसकी दो चुटकी यह चुटकी है, जितना भी आता है इसमें रात को सोते वक्त, वो बच्चा और बच्ची दोनों और लडका भी लड़की भी दोनों है ऐसी पानी से ले ले दूर से ले ले जूर से ले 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 और तो तीन महीने कहा सकते यह नुक्सार नहीं देता इन सब इमरास के अलावा बहुत सी बीमारियों को फायदा करता है जो आपकी यूरिनली से मतालिक हो या गर्भाशे से मुतालिक हो उन बीमारियं को दफा करता है जिनके बच्चों के धरकन नहीं आती सबसे पहले दरसल दिल बनता है आदमी का जी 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 और उसमें धरकन आ जानी चाहिए ये गरब तो धारन कर लेती है जी यानी हमल तो रह जाता है लेकिन वो दिल नहीं बन पाता सबसे बनने वाला पाढ जो है वो दिल है जी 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 और दिल अगर साथ ना दे जान निकल जाती है तो उस वक जब बच्ची हमल में हमल हो जाए और दिल भी बन जाए फिर आगे की मश्वरा आप हमसे ज़रूर ले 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 हमारे वेबसाइट से ले ले, हमारे डाक्टर से ले ले केूक, मुराद रिवेड़ में लिडा कुपक अनुटर ब्यद्सा करते हैं, शम्राइब लगते हैं, रात में लेह लेकी, ऐसे वो लोग जिनको उलाद नहीं होती है जी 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 वो भी बहुत जादा है और अल्ला का बड़ा करभ है मैंने जिसको भी नुसका बताया अल्ला ने उसको कामियाब किया आप भी कोशिश करें यकीन करें और अपने रब से मदद मांगें मैंने आपको नुसका बताया अब लेनी है दोनों का पाउडर बनाना है अलग अलग और फिर दोनों को मिलाना है और अपने बेटे और अपने पुत्र और अपनी पुत्र वद्रू याने अपनी बहु को और अपने बेटे को दोनों को रात को सोने से पहले दो दो चुटकी लेने के लिए कहें और पानी के साथ भी ले सकते हैं जूस के साथ भी ले सकते हैं और ये उसके बाद में जब हमल ठैर जाता है गर्भवती हो जाती है और दिल भी बन जाता है तो बेटे को कहें वो लेना छोड़ दे और पुत्र वदू बहु को कहें वो इसको लेती रहें जिए बच्चे का रहे गया वो क्या थ धर्म सिंगी हम कुछ भी गलत नहीं कहना चाहते हैं आप लाइन पे हैं बच्चे को फिशर था याद आगे मुझे तो देखी जिस शख्स को भी फिशर है तो वो सबर करें और कोई भी सखील गिजा यानि जो मुश्किल से हजम होती है वो लिखा है और एक नुस्खा बना ले जिए उसका बहुत आसान है दखिए पपीते का पत्ता जिए और पपीते का पत्ता सौफ, सौफ और आपका धनिया और कल भी शोरा जिए पपीते सौफ, बनाके एक किराम सुबह, एक किराम शाम तकरीबद एक कैपसूल बड़ा खा लिया करें, कड़वा लगे तो कैपसूल मिले मिलते हैं मार्केट में और ये इस्तेमाल करना शूरू करें, पहले एक खाया करें, पिर कम फायदा हो तो दो टाइम कर दे, कोई भी सखील की जाना ख उसका नाम बताना चाहेंगे, फिशर के प्लाज के, लेकिन मेरी आदत ही है कि मैं घरे जिन उसका बताता हूं, अगर किसी दवा से फाइदा नहों तो पीके ले सकते, ये फिशर, बावसीर, एसिडिटी, कब्स, लिवर प्रबलम या दवाओं के नुखसानात, किड्नी जाती है, जी जी, तो इन सब के लिए बहुत अच्छी दवा है, आप ले सकते हैं, लेकिन पहले ये दवा लेके देखें, युनुस साब हमारे साथ नाइन पे हैं, युनुस साब आदाव आपका स्वागत है, अलो, जी, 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 युनुस साब आपका बहुत-बहुत अव्laईस अक्बा, वेस्ट बंगॉल से आप बोल रहे हैं, हमें बताया गया, हकीम साब, आपकी आवाद सुन रही है, आप परमाये, इसलाम-िलेध डाम, आपर लेकिने परता है, दूंने ने झाप ये बत अधने में, परतने में, ओमर पर माये, आप बात है, ड़क्क्तर चेयर में पढ़ें, टेवल चेयर में खाएं, और एकसरसाइज उन्हेंने बता है, एकसरसाइज हमने दो-तीन महिन ना किया, कोई फाइदा नहीं गया है, लवादियत हम खाएं, वह उसी तरह से नीव बान के अपना चलते हैं, और मजबूरी में निमाज पढ़ते हैं, जैसे और कोई बीमारी है, डाइबिटीज या ब्लेट पेशर, ने ब्लेट पेशर लाख से लिए, यूरिक एसिट बड़े ज़सा है, ठीक हाँ, जी, हाँ, यूनिस साहब, आपको खुब उमर दरास करें, सिहत के साथ, और दुनिया और आखरत में काम्याप करें हम सब को, और द इतनी आपकी उमर है, तक्रीबर इतना फाइदा आपको मुमकिन है, अच्छा, 70% इनको फाइदा मुमकिन है, जी, और कमोबिश, जी, और इसके लिए आप, अगर बाकाइदा अपनी रिपोर्ट शेयर कर ले तो बहुत अच्छा है, नहीं कर सकते तो कहीं हमारा, जो हमारे दवाखाने है, जी, देहरबल नाम से, जहां जहां हैं, वहां आप कांटेक्ट कर सकते, वो भी नहीं कर सकते, तो मैं घरेल नहीं उसका बताता हूं, जी, वो इस्तेमाल करें, खुब लल्ला से मदद मागें, और मुझे अमीद है कि आप, को फाइदा मुमकिन है, सुरंजा शीरी, अजगन नागोरी, अलसी और कलोंजी, खुब बारिक पाउडर बनाए, बिलकुल पिसी मतला ये, आप उसे खरी दिये, और घर में लाके पाउडर बनाएए, और इसको दो चुटकी, दीए ये चुटकी है हमारी, ऐसी दो चुटकी, जितना भी इसमें आए, आप मुझे भी कामियाब करे कि मैं लोगों की खिदमत करता रहूं जब तक जिन्दगी रहे, और आपका ठीक होना मुम्किन है, सुरंजान शीरी, अजगन नागोरी, अलसी और कलोंजी, ये चार चीजे लेनी हैं, इनका पाउडर एक साथ बनाने हैं या अलग अलग करके बनान और दो चीजे खुश कियां तो जो खुश चीजे हैं अनने अलग पाउडर बना लें जो वैसी हैं, आले हैं उनको अलग पाउडर बना लें तो आसानी होगी है, तो मिक्स कर दें और ये इस्तेमाल करें आप दो दो चुट्की, यानी तकरीब हैं एक 1 ग्राम होता लूप तो ये इस्तेमाल करना शुरू करें लेकिन ये दवाई आपके मर्स की दवाई है अभी तक आप दर्द की दवाई खा रहे हैं जी जूरूत पढ़ने पर वो भी खा सकते हैं ये छह साथ आठ दिन बाद आपको हलका सा फाइदा शुरू करेगी उमकीन है थोड़ा सा दर्द चार दिन के लिए बढ़ जाए जी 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 या घुटने का दर्द निकल कर कहीं पैर में पहुंच जाए या कमर में आ जाए तो इस से घवराना ने क्योंकि ये दवा का ये रविया है कि वो दर्द को वहां से निकालने के लिए अपनी जगा से धका देती है किसी के पिंडल लोगों को कम ही होता चला जाता है जी और आपकी किश्मत कितना अच्छा फाइदा हो इतना अप एतियात करेंगे दवा को मतबातिर लेंगे अतना फाइदा आसानी से मुमकिन ही विरेंदर जी नमसकार अलो फ्रत्सक्व मुर्यना मद्र je-स सर हकीम साब आपकी आवास सुन रहे हैं जी बताएए क्या समस्या है कापी समय से शरीरं खुजली होती है सर खुजली होती है शरीर में जी सर पंगल इंफेक्शन बताया जा रहा है अच्छा आपकी उम्र कितनी है अगर चैनल देख रहे थे तो अभी मैं इसके बारे में बताया था और फिर बतायता हूं एक तो आपका इलाका मैं जब मैं आगरा में रहता था तो बड़ा खतरनाक था वो इलाका उसी तरफ है ना मुरहना मध्य प्रदेश में है भी नुरहना आगरा इस तरफ उत्तर अच्छा तो अभी आपके बारे में बात चल लेती के जिन लोगों को फंगर इंफेक्शन हो एलर्जी हो इसकिन एलर्जी खुझली हो और बहुत सारे इसकिन के इमरास के लिए अलसी आप लीजे दो डाइसो ग्राम खरीद लिए सस्ती चीज़ है विस तीस रुपए की और उसको फिर पौडर बना लिए आजकल तो हर घर में ग्राइंडर है उसे रखिए आप एक डिब्बे में करके बंद करके और सुबह आपने हर मुझ भी ले सकते खाने के बाद भी ले सकते एक चमच बहर के निकाले तकरीबन चार पाश गिराम छे गिराम इसमें एक चु करें दिन बहुत ज्यादा है तो दो खुराक लें दिन में और कम है तो यह खुराक में ही आपको फाइदा दे सकता है यह बड़ा मुझरब है आप इस्तमाल करें किसी के काले काले निशान हो जाते हैं किसी के काले दाग हो जाते हैं किसी के पैरों में काले काले दाने होकर निकल होते हैं, मैंने अपनी तजबे में देखा कि हर तरह का बेशतर मर्जों में इस नुसके ने लोगों को फाइदा पहुचा है, अब भी कोशिश करिए, बहुत मुझरब नुसका है, आपके, आप अपने रब से खुब मदद भी मागए, अपनी वालदा जिन्दा है तो उन्हें से दुआ करवाईए, वालिद है तो जो भी बुजरग हैं, उनको खुश करिए, अगर नाराज है तो उनको राजी करिए, इंशालला आपका मज़ ठीक होने लाएक।